हेलो my YouTube family, स्वागत करती हूँ आपके और अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताऊंगी रसोई में तवा रखने के तरीके से बनता और बिगड़ता है वास्तु, जाने जरूरी किचन वास्तु टिप्स। तवा हर घर में होता है और इसका महत्व केवल खाना बनाने तक ही नहीं है, बल्कि वास्तु नियमों के अनुसार ये धन कारक भी होता है। यदि तवा घर में सही विधि और नियमों के अनुसार रखा जाए तो वह बहुत ही शुभ फल देता है। ठीक इसके विपरीत यदि तवे को रखने में वास्तु नियमों की अवहेलना की जाए तो वह घर में बहुत सी परेशानियां का कारण बन जाता है। वास्तु के अनुसार तवे का बहुत महत्व है, लेकिन तभी जब ये किसी खास जगह पर किसी खास तरीके से रखा जाए। तो आइए आपको बताएं कि वास्तु के अनुसार तवा रखने का क्या नियम है। तवा और कढ़ाई राहु का प्रतिनिधित्व करते हैं और इसलिए इन दोनों ही चीज़ों की साफ सफाई और रख रखाव पर विशेष ध्यान देना चाहिए। घर में तवा रखने का तरीका बना सकता है आपको धनवान। अगर अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। रसोई में यदि तवा रोटी बनाने के बाद ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो इससे घर के मुखिया या पति की सेहत खराब होती है। इसलिए याद रखें, जब भी तवा या कढ़ाई का आप प्रयोग करें तो उसे अच्छे से धोकर सुखाकर रखें। यदि घर में पति या बच्चे नशे के लत के शिकार है तो इसका मतलब ये है कि घर में बर्तनों को रखने का तरीका सही नहीं है। राहु के बुरे प्रकोप के कारण ऐसा होता है। रात में कभी भी तवा बेसिन में ना रहने दे, उसे धुल कर ही रखें। रात में तवा और कढ़ाई कभी गंदा ना छोड़ें। सुबह जब भी पहली बार तवे को गैस पर रखें तो उस पर नमक डाल दे। गरम तवे पर नमक डालने से वास्तु दोष दूर होता है। नमक सादा होना चाहिए, उसमें मिर्च या हल्दी ना हो। तवे पर सबसे पहले जो भी रोटी बनाए उसे गाय या कुत्ते को दे। यह नियम बना ले, पहले रोटी जानवर के लिए ही होनी चाहिए। इससे घर में विपदा नहीं आती, साथ ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास होता है।
तवे या कढ़ाई को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। उल्टा तवा रखने से घोर संकट और आर्थिक दिक्कत आती है। घर में जब तवे का उपयोग ना हो तब उसे ऐसे रखें कि वह सबकी नज़र में ना आए। तवे पर बाहर की नज़र बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए। तवे को साफ कर अंदर की ओर रखें। तवा और कढ़ाई जहां खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखना चाहिए। गरम तवे पर कभी भी पानी ना डालें क्योंकि इससे निकलने वाली आवाज़ आपके जीवन में मुश्किलों का कारण बन सकती है। तवा हमेशा साफ और चमका कर रखें क्योंकि ये आपकी किस्मत का प्रतिबिंब होता है। तवा जितना चमकेगा किस्मत भी उतनी निखरेगी। तवे या कढ़ाई को कभी भी तीखी या नुकीली चीज़ों से ना खुरचें। तवे या कढ़ाई को कभी भी झूठा ना करें, ना ही उस पर झूठी चीज़ें रखें।